धर्म एव हतो हंति धर्मो रक्षति रक्षितः, तस्मात् धर्मो न हंतव्यो मानो धर्मो हतो वधीत। इसका अर्थ है मरा हुआ धर्म मारने वाले का नाश और रक्षित किया हुआ धर्म रक्षक की रक्षा करता है। इसलिए धर्म का हनन कभी मत करना, इस डर से कि मारा हुआ धर्म कभी हमको न मार डाले। सरल शब्दों में इसे समझें तो इसका अर्थ है कि जो पुरुष धर्म का नाश करता है उसका नाश धर्म एक दिन अवश्य कर देता है, और जो धर्म की रक्षा करता है उसकी रक्षा भी धर्म स्वयं करता है। इसलिए मारा हुआ धर्म कभी हमको न मार डाले, इस भय से धर्म का हनन अर्थात त्याग कभी न करना चाहिए, जिसका एक भाग आप अक्सर किसी को भी कहते या सुनते हुए सुने होंगे कि धर्मो रक्षति रक्षिता। ये श्लोक महाभारत और मनुस्मृति का है, यानी धर्म की रक्षा करना उसी तरह से जरूरी है जैसे आप संतान की रक्षा करते हैं। पहले जब युद्ध होते थे तो कहा जाता था कि ये राजा धर्म युद्ध लड़ रहा है, यानी धर्म को बचाने के लिए युद्ध कर रहा है, युद्ध लड़ रहा है। और ये सब कुछ इसी हिंदुस्तान की कहानी है, किसी ग्रीस, मिस्र या यूनान की नहीं। लेकिन आज इसी हिंदुस्तान में हिंदू धर्म, सनातन धर्म पर सवाल उठाए जा रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV, मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। हमारे खास और नए कार्यक्रम थर्ड आई में आपका स्वागत है। इसकी साजिश का खुलासा होता है आज के कलयुगी पढ़े लिखे वकील Prashant Bhushan, Salman Khurshid समेत 76 वकीलों के उस पत्र से जिसे इन्होंने Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश NV Ramana को लिखी। दरअसल इनके पेट में दर्द होना शुरू हुआ 17 दिसंबर से और ये दर्द सबके सामने बाहर आ गया 27 दिसंबर को, जब इन्होंने पत्र के माध्यम से अपनी बीमारी Supreme Court को बताई। इन्होंने Supreme Court को बताया कि साहब, हम 76 लोगों के पेट में दर्द है क्योंकि इस देश में धर्म संसद की जा रही है। जी हां, अब आप समझ गए होंगे, 17 से 19 दिसंबर तक Haridwar में डासना मठाधीश यति नरसिम्हानंद सरस्वती के नेतृत्व में धर्म संसद का आयोजन किया गया, जहां कुछ ऐसी भाषा का भी इस्तेमाल किया गया जो शायद उचित नहीं था।
वहीं ये सभी टुकड़े टुकड़े गैंग और सेकुलर गैंग समर्थक बिलबिला उठे जब छत्तीसगढ़ में दूसरा धर्म संसद का आयोजन किया गया और वहां तो Sant Kalicharan ने गांधी जी के लिए अपशब्द तक कह दिया। हालांकि वो नहीं कहना चाहिए था, लेकिन फिर क्या था, ये परेशान हो गए कि माला फेरने वाले और हिंसा को देखकर आंखें बंद कर भगवान को याद करने वाले इन संतों को आखिर हो क्या गया है, ये हमारी योजना को असफल कैसे कर सकते हैं, ये हमारी ही भाषा आखिर कैसे बोलने लगे हैं। ये सोचकर इन्होंने माई बाप चिल्लाते हुए Supreme Court का शरण ले लिया। वकील Prashant Bhushan, Salman Khurshid समेत छिहत्तर वकील Supreme Court पहुंच गए कि साहब Haridwar और छत्तीसगढ़ में हुए धर्म संसद पर हमें आपत्ति है। कोर्ट से आग्रह किया कि साहब ये धर्म संसद का आयोजन बंद किया जाए, ऐसे आयोजनों को हमेशा हमेशा के लिए प्रतिबंधित कर दिया जाए, इन ऐसे आयोजनों को होने ही दिया नहीं दिया जाए। इसके लिए भाषणों का हवाला दिया गया। Justice of India N V Ramana को लिखे पत्र में कहा गया कि धर्म संसद के दो अलग-अलग आयोजनों में अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया है, इस पर संज्ञान लिया जाए और ऐसे आयोजनों पर भविष्य में रोक लगा दी जाए। पत्र लिखने वालों में Prashant Bhushan, Salman Khurshid और दुष्यंत दवे समेत छिहत्तर वकील शामिल हैं। इन्होंने भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 120 बी, 121 ए, 124 ए, एक सौ तिरपन ए, एक सौ तिरपन बी, दो सौ पंचानवे ए, दो सौ पंचानवे बी के तहत दोषी व्यक्तियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। साहब इतनी धाराएं तो हमें याद ना आए। खैर ये वकील हैं, उनकी जबान पर होती हैं ये धाराएं, और विधिवत धारा, कानून, नियम, अनुच्छेद सबके साथ ही Supreme Court पहुंचे, यानी धारा, खाता बही सब कुछ साथ लेकर पहुंचे थे। पत्र में कहा गया कि इन भाषणों में ना केवल अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया, बल्कि खुलेआम एक पूरे समुदाय की हत्या के लिए आह्वान किया गया। इस प्रकार से ये भाषण न केवल हमारे देश की एकता और अखंडता के लिए गंभीर खतरा है, बल्कि लाखों मुस्लिम नागरिकों के जीवन को भी खतरे में डालने वाला है। यहां जरा ध्यान दीजिए, पत्र के इस पॉइंट पर कि पत्र में कहा क्या गया है कि लाखों मुस्लिम नागरिकों के जीवन को खतरे में डालने वाला है। Chief Justice Ramana से कहा गया कि साहब मिलॉर्ड, आप खुद संज्ञान लीजिए, लेकिन Supreme Court ने इन मामलों में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। Supreme Court ने सीधे तौर पर कहा कि साहब ऐसे मामलों की सुनवाई के लिए हम नहीं बैठे हैं, ये मामला धर्म से संबंधित है और जब मुस्लिम धर्म की बात आती है तब तो ये कहा जाता है कि धर्म का मामला है, इसमें कोर्ट या सरकार न आए। तो साहब ये भी धर्म का मामला है, इसे भी आप वहीं सुलझाइए। इतनी फुर्सत हमारे पास नहीं है कि ऐसे ऐसे मामलों को हम लेकर Supreme Court में बैठे। दूसरी चीज, अब आपको बता दें कि इस पूरे मामले में Sant Kalicharan पर पहले ही पुलिस ने एफआईआर कर लिया है और उन पर कार्रवाई की जा रही है, लेकिन इन लोगों को कालीचरण पर हुई कार्रवाई से संतुष्टि नहीं मिली और ये Supreme Court पहुंच गए। ये गलत नहीं है, Supreme Court जाना आप में से किसी का भी अधिकार है, हक है, लेकिन Supreme Court ने में आपने एक व्यक्ति के खिलाफ शिकायत की होती तो कोई बात नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी, लेकिन आपने Supreme Court में पूरे सनातन सम्मान को ही कटघरे में खड़ा कर दिया, आपने हिंदू धर्मावलंबियों को ही कटघरे में खड़ा कर दिया और ये कह दिया कि साहब धर्म संसद गलत है, धर्म संसद नहीं होना चाहिए, धर्म संसद पर पाबंदी लगाई जाए। अब आपको लेकर चलते हैं थोड़ा पीछे, यानी धर्म संसद की कहानी पर, कि जिस धर्म संसद को खत्म करने की साजिश Prashant Bhushan और Salman Khurshid रच रहे हैं, इसके पीछे की कहानी क्या है। क्या यह धर्म संसद आज शुरू हुआ है या इसकी प्रथा पुरानी है? आज जो धर्म संसद चल रही है उसका इतिहास क्या है? तो साहब, आपने पहले शास्त्रार्थ शब्द जरूर सुना होगा। ये धर्म संसद का ही एक रूप था जहां संत, ज्ञानी और विद्वान इकट्ठा होते थे, राजा महाराजा बैठते थे, तमाम लोगों को निमंत्रण और आमंत्रण दिया जाता था और वहां वाद विवाद होता था। खैर, इस पर शायद आपको भरोसा नहीं होगा क्योंकि ये कहानियों में सुनने को मिलता है, लेकिन आपने शिकागो का नाम अवश्य सुना होगा और विवेकानंद के नाम से तो जरूर परिचित होंगे। बात अठारह सौ तिरानवे की है, जब अमेरिका के शिकागो में एक धार्मिक सभा हुई थी जिसका नाम दिया गया था विश्व धर्म महासभा। दोबारा सुन लीजिए, विश्व धर्म महासभा।
जिसमें स्वामी विवेकानंद ने पूरी दुनिया के सामने हिंदू धर्म का परिचय कराया था, बताया था कि हिंदू क्या है, क्या है हिंदुस्तान और क्या है उसकी अखंडता, जिसे बार-बार खंडित करने की कोशिश होती है, लेकिन वो है कि टूटता ही नहीं, बल्कि इसे तोड़ने वाला खुद ब खुद टूट जाता है। अब कुछ वर्षों से जब से देश में कांग्रेस के शासन में टुकड़े-टुकड़े गैंग, सेक्युलर समिति का प्रभाव बढ़ने लगा, तो इसकी महत्ता कम हो गई और बीच में ऐसे सम्मेलन होने बंद हो गए थे, क्योंकि सत्ता ऐसे आयोजनों के लिए परमिशन नहीं देती थी, अनुमति नहीं देती थी और ऐसे आयोजन पर मौन प्रतिबंध था। लेकिन एक बार फिर सनातनी धर्मावलंबियों ने जब सर उठाना शुरू किया तो बिल में छुपे कुछ लोगों को ये रास नहीं आया और ये चुपके से Supreme Court पहुंच गए। अब जरा इसके प्रभाव को देखते हैं कि भविष्य में इसका प्रभाव क्या होगा। धर्म संसद पर चिट्ठीबाजी और साजिशों का तो हम ये कहीं से नहीं कह रहे हैं कि किसी भी धर्म को गाली देना उचित है या फिर किसी को अपशब्द कहना उचित है। Sant Kalicharan ने जो भी कहा उसे हम सही नहीं ठहरा सकते, लेकिन साहब जरा मुझे ये बताइए कि क्या असदुद्दीन ओवैसी की भाषा को सही ठहराया जा सकता है, जिसमें वो कहते हैं कि योगी मोदी नहीं होंगे तो आपको कौन बचाएगा? क्या अकबरुद्दीन की भाषा सही थी जब उन्होंने कहा था कि 24 घंटे के लिए पुलिस हटा लो, बता देंगे कि हम कौन हैं? क्या Salman Khurshid की उस तस्वीर को सही ठहराया जा सकता है जिसमें वो शाहीन बाग आंदोलन के दौरान एक बच्ची से हमें चाहिए आजादी का नारा लगवा रहे थे? इसी देश में जाकिर नाइक वर्षों तक हिंदू धर्म को गाली देता रहा, क्या इसे सही ठहराया जा सकता है? लेकिन उसके खिलाफ बोलने वाला कोई नहीं था। तो सीधी बात है, एक्शन का रिएक्शन तो होगा, क्योंकि जब आप गाली देंगे तो हमसे आशीर्वाद की उम्मीद नहीं करेंगे। सवाल यह है कि ऐसी कई घटनाएं हैं जहां हिंदू, हिंदुस्तान और मां भारती को गाली दी गई, लेकिन उसके खिलाफ कोई Prashant Bhushan या कोई Salman Khurshid Supreme Court नहीं गया, Supreme Court के दर पर याचिका नहीं लगाई गई। अब जरा इनकी मानसिकता और क्रोनोलॉजी समझिए। इनकी यही मानसिकता है कि अगर हिंदू संतों ने एक बार फिर अपनी साख बना ली, बिठा ली, तो एक बार फिर यही हिंदू समाज उठ खड़ा होगा, जो इनके लिए, इनकी सत्ता के लिए, इनकी विदेशी फंडिंग के लिए शायद उचित नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि इनके शरिया और दारुल उलूम के साख पर सवाल खड़ा होने लगेगा, जो शायद ये कभी नहीं चाहेंगे, जिसकी आड़ में ये हमेशा से सत्ता और सरकार पर काबिज रहे हैं और धीरे-धीरे देश की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन इनकी मानसिकता पर ठोकर तब लगती है जब कहीं कोई हिंदू अपना हक मांग बैठता है, जब कहीं कोई हिंदू इन्हें ललकार बैठता है, और हर बार यही किया गया है। साथ ही कुछ सनातनी भी इनके साथ खड़े हो जाते हैं। कालीचरण की गलती थी, आप उन्हें डांटते, आप उन्हें फटकारते, एकांत में उन्हें समझाते कि आप अपशब्द न कहिए, मर्यादा का ख्याल रखिए। लेकिन जब Supreme Court में धर्म संसद पर सवाल उठाया जाता है तो सवाल उठना लाजमी है कि धर्म संसद यदि हिंदुस्तान में नहीं होगी, धर्म संसद यदि हिंदुस्तान में नहीं बैठेगी तो क्या पाकिस्तान में बैठेगी, क्या उज्बेकिस्तान में बैठेगी, क्या किर्गिस्तान में बैठेगी, या फिर उस अफगानिस्तान में बैठेगी जहां तालिबान पूरी तरह से शरिया लागू कर चुका है। थर्ड आई में आज के लिए इतना ही। कल आपके साथ हाजिर होऊंगा किसी और नए टॉपिक, किसी और नई खबर के साथ, और बताऊंगा कि उसका भूत, वर्तमान और भविष्य क्या है। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV.